Hello friends, cooking with Varsha में आपका स्वागत है। मैं Varsha Pawar आज लेकर आई हूँ फ्रेंड्स आपके लिए हरी मूंग के पराठे और इसके साथ बनाई है मैंने टमाटर की चटनी। तो हरी मूंग के पराठे बहुत ही हेल्दी और बहुत ही टेस्टी होते हैं, आप इसे ज़रूर बनाइए, खाइए और सबको खिलाइए। तो यहाँ पर हरी मूंग के पराठे बनाने के लिए हमने किन किन चीज़ों का इस्तेमाल किया है और कैसे बनाए हैं, तो चलिए बनाते हैं हरी मूंग के पराठे। तो यहाँ पर हरी मूंग के पराठे बनाने के लिए मैंने रात में ही एक कप के लगभग हरी मूंग को भिगो दी थी। तो ये बहुत ही अच्छे से भीग के तैयार हो गई है। ये देखिए, मैं आपको दिखाती हूँ। इस तरह से हरी मूंग को भिगो लेना है और अब हम इसे क्या करेंगे कि मिक्सी जार में इसे पीस लेते हैं। तो इसे ज़्यादा बारीक नहीं पीसना है, थोड़ा सा दरदरा सा ही पीसेंगे हम इसे। तो इसे दो बार में हम पीस लेंगे। तो अब हम इसमें क्या डालेंगे कि इसमें डालते हैं हम तीन हरी मिर्ची और इसी के साथ इसमें डालेंगे चार से पाँच अदरक के टुकड़े। और ये देखिए, इस तरह से हमने इसे दरदरा सा पीस लिया है। अब इसे निकाल लेते हैं हम एक थाली में। थाली में हम इसलिए निकाल रहे हैं क्योंकि फ्रेंड्स हम इसी में आटा लगाएंगे ना, तो हम इसमें डाल देते हैं इसे। इसी तरह से हम दूसरी बार की मूंग को भी पीस लेते हैं। ये देखिए, इस तरह से हमने पीस लिया है इसे। और अब हम इसमें डालेंगे दो कटोरी के लगभग गेहूं का आटा। ये दो कटोरी गेहूं का आटा डाल दिया है हमने इसमें। और अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच के लगभग भुना हुआ जीरा पाउडर और आधी चम्मच के लगभग हमने अजवाइन ली है। इसे हाथों से क्रश करते हुए हल्का सा फिर डाल देते हैं। इसी के साथ हम डालेंगे आधी चम्मच के लगभग हल्दी पाउडर और डालेंगे एक चम्मच के लगभग लाल मिर्च पाउडर। अगर आप मिर्च कम खाते हैं, तीखा कम खाते हैं, तो मिर्च यहाँ पे कम इस्तेमाल कीजिए। और एक चम्मच के लगभग धनिया पाउडर डाल देते हैं इसमें। इसी के साथ हम इसमें डालेंगे नमक। तो नमक आप अपने स्वाद के अनुसार डालिए इसमें। और ये डालेंगे थोड़ी सी कसूरी मेथी। कसूरी मेथी मैंने यहाँ पे एक चम्मच के लगभग ली है। इसे हाथों से क्रश करते हुए डाल देते हैं इसे भी। और अब हम डालेंगे हरी धन, धनिया पत्ती। तो धनिया पत्ती यहाँ पे हम ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं क्योंकि इसका बहुत ही अच्छा कलर आता है और टेस्ट भी आता है। और थोड़े से धनिया के डंठल भी डाल दिए हैं मैंने बारीक काट के। और अब एक चम्मच के लगभग हमने इसमें तेल डाल दिया है। और बस अब हम इसका आटा लगा लेते हैं। तो अभी हम इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। अभी पहले हम इसे देखते हैं क्योंकि मूंग की दाल वैसे भी गीली होती है, तो इसको हल्का सा गूंद लेते हैं हम। पानी अभी नहीं डालेंगे, अगर पानी की ज़रूरत पड़ेगी तो ही हम डालेंगे, नहीं तो नहीं डालेंगे।
तो ये देखिए हमने इस तरह से आटा लगा के तैयार कर लिया है। और मुझे यहाँ पे पानी की ज़रूरत नहीं पड़ी थी तो मैंने नहीं डाला। दस मिनट के लिए आटे को हम रख देते हैं ढक के, तब तक हम चटनी बना लेते हैं। तो चटनी बनाने के लिए यहाँ पर मैंने दो टमाटर काट लिए हैं और वो डाल दिए मिक्सी जार में। इसी के साथ दो लाल मिर्च ले ली है और इसी के साथ हम डालेंगे दो हरी मिर्च। अगर आप तीखा खाते हैं तो इस तरह से मिर्च डाल सकते हैं, अगर कम तीखा खाते हैं तो मिर्च कम इस्तेमाल कीजिए। इसी के साथ हम डालते हैं धनिया पत्ती और नमक आप अपने स्वाद के अनुसार रखिए। और बस चटनी बना लेते हैं इसकी। तो ये देखिए चटनी बनके तैयार हो गई है टमाटर की और लाल मिर्च हरी मिर्च वाली चटनी। तो बस इसे धनिया पत्ती से सजा देते हैं और इसे साइड में रख देते हैं। और ये देखिए आटे को भी हो गए हैं दस मिनट, तो ये बहुत अच्छे से सेट हो गया है। तो अब क्या करेंगे, हम हथेली में थोड़ा सा तेल ले लेते हैं और तेल बस इसमें लगाते हुए इसे अच्छे से सॉफ्ट कर लेते हैं। अब हम इसकी लोइयाँ निकाल लेते हैं। सेम साइज की लोई हम इसमें बना लेते हैं, सभी लो, सभी लोइयों को एक ही साइज़ की रख लेते हैं। और क्या करना है, इसे लोई को बना के सूखे आटे में लपेट के हम इसका पराठा बना लेते हैं। पराठा चाहे तो आप गोल भी रख सकते हैं, यहाँ पे किसी भी साइज़ का पराठा बना सकते हैं, किसी भी शेप में बना सकते हैं पराठा। मैं यहाँ पर पराठा को गोल नहीं बना रही हूँ। इस तरह से हम इसमें तेल लगा लेते हैं और बस इसे फोल्ड कर देते हैं। इस साइड फिर से तेल लगा लेते हैं और फिर इस तरफ से भी फोल्ड कर देते हैं। थोड़ा सा सूखा आटा लगा के फिर से हम पराठे को बड़ा कर लेते हैं, बेल लेते हैं। ज़्यादा पतला पराठा नहीं बनाना, इसका हल्का सा मोटा ही रहने देना है। तो ये पराठा बेल के तैयार हो गया है। तवा हमने गर्म करने रख दिया था, इस पे डाल देते हैं हम तेल। आप चाहे तो यहाँ पे घी का और बटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और डाल देते हैं पराठे को सिकने के लिए। तो गैस को बिल्कुल मीडियम रखना है, पहले एक साइड से मीडियम फ्लेम पे सेक लेते हैं, फिर हम थोड़ा सा तेज कर लेंगे गैस को। इसी तरह हम दूसरा पराठा बेल लेते हैं।
इसी तरह इस पे भी तेल लगा के इसे बना के तैयार कर लेते हैं पराठे को। बहुत ही जल्दी बन जाते हैं फ्रेंड्स ये पराठे, इसमें ज़्यादा समय बिल्कुल भी नहीं लगता है। तो ये देखिए ये भी बिल के तैयार हो गया और इसमें देखिए हल्की हल्की मूंग दिख रही है, जो मूंग पीसी थी ना हमने, तो वो भी इसमें दिख रही है पराठे में। तो ये देखिए बिल के तैयार हो गया है और ये पराठा भी हमारा एक साइड से बहुत अच्छे से सिक गया, तो इसे पलट देते हैं हम। और अब इसमें हम चारों साइड से तेल लगा देते हैं। अब इसे क्या करना है, हम हल्का सा दबाते दबाते सेकेंगे ना तो बहुत ही अच्छा बढ़िया वाला सिक के तैयार होगा आपको पराठा। ये देखिए कितने अच्छे से कलर में आ गया है सिक के पराठा। ये देख सकते हैं आप, देखो कितना बढ़िया वाला कलर आया है पराठे का, बहुत ही अच्छे से सिक गया है और बहुत ही खस्ता क्रिस्पी हो गया है ये। तो अब क्या करते हैं, हम इस पराठे को निकाल लेते हैं प्लेट में और अब हम इसी के साथ बना लेते हैं दूसरा पराठा। तो इसे भी डाल देती हूँ मैं तवे पे सिकने के लिए। इसे भी इसी तरह हल्का सा दबाते हुए तेल लगाते हुए सेक लेते हैं पराठे को। ये भी बहुत अच्छे से सिक के देखो तैयार हो गया है। मैंने मतलब इसे भी पलट लिया है एक साइड से और फिर तेल लगा के सेक लिया है इसे भी। तो ये देखिए फ्रेंड्स हमारा दूसरा पराठा भी बनके तैयार हो गया। इसी तरह हम सारे पराठे बना लेते हैं। और ये देखिए बढ़िया वाले मूंग के पराठे बनके तैयार हो गए हैं। और ये देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं। इसे हमने टमाटर की चटनी के साथ में परोसा है। आप चाहे तो यहाँ पे रायता, दही, अचार किसी का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अचार भी मैंने इसके साथ में रख दिया है। और ये बनके तैयार हो गए हैं हरी मूंग के पराठे। इसे आप बच्चों के लंच में भी रख सकते हैं बना करके, या फिर कहीं सफ़र में भी इसे बनाकर ले जा सकते हैं साथ में खाने के लिए। और बहुत ही टेस्टी और बहुत ही हेल्दी है ये पराठे, आप ज़रूर बनाइए फ्रेंड्स। और अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को Subscribe कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।